हलो मेरे शाइनिंग स्टार स्वागत है आपका आपकी अपनी कक्षा में और आज हम पढ़ाने जा रहे हैं तरंग हिंदी पाठे कुस्तिका भाई अमित पब्लिकिशन से पाठ पंद्रा जिसका शीर्शक है जिसका नाम है घडी का इतिहास जी हां घडी के बारे में अभी तक हाथ में पहनने वाली दिवार घडी और यह जो टेबल पर मेच पर रखी जाती है तो हमें इसके बारे में दो दो पंक्तियां आपको लिखनी होगी ठीक है अब हम करते हैं पाठ प्रवेश प्राचीन काल से तरह तरह की घडीयों का विकास होता रहा है क्योंकि समय का हमारे जानकारी को जानेंगे आये शुरू करते हैं हम सभी लोग घडी के बारे में बाते तो करते हैं लेकिन यह नहीं जानते कि इसकी खोच कब और कहां हुई थी जब घडी नहीं हुआ करती थी तब लोग कैसे समय देखते रहे होंगे हमने इतिहास पढ़कर जाना कि प्राची कालांतर में लोग घडी का विशकार करने में जुड गए जुट गए दुनिया की सबसे पहली सूरे घडी मिस्र में बनाई गए थी इस घडी से केवल दिन के उजाले में ही समय का पता लग सकता था सूर्यास के बाद का समय बताने के लिए यह अनुपयोगी थी इसी में सूर्योय होते ही सब्सक्राइअ जाता था और इसमें सब्सक्रात कर दिया जाता था इसमें से nutrient कर पानी के छिन टकता था और समय का पता लगाया जाता था इसके बाद रों में रेड़ गड़ी बनाई गई यह गड़ी डमरू के आकार की थी इसके अलावा मुंबती के जलने रसी के सुलगने और लैंप में तेल खतम होने के आधार पर भी घड़ियां बनाई गए इस प्रकार की जितनी घड़ियां बनी थी सभी समय पर बताने में समय बताने में सभी असमर्थ थी जिस आजकर लोग पहनते हैं वैसी पहले घड़ी पहनने वादे व्यक्ति थे पहले व्यक्ति फर्स्ट परसन कौन थे प्रसिद फ्रांसीसी घड़ी तग्या और दाश्निक ब्लेज पास्कल इन्होंने सबसे पहले जो थी उन्होंने घड़ी बनाई थी इन्हें कैलकुलेटर का अभिश्कारत भी माना जाता है सन 1650 के आसपस लोग घड़ी को जेब में रखकर घुमा करते थे ब्लेज पास्कल ने रस्टी से इस घड़ी को हथेली में बांग लिया ताकि काम करते समय में देख सके इस कारे के लिए उनके साथियों ने उनका मजाग भी उड़ाया लेकिन आज हम सब गर के साथ कलाई मे ही घड़ी पहनते हैं पहले चाबी बनने वाली घड़िया बनती थी जिनकी वज़े से अब कॉर्टर्स आटोमेटिक तता इलेक्ट्रोनिक घड़ियों ने लेली है कॉर्टर्स एक प्रकार का क्रिस्टल है जिसमें स्थाई रूप से यांत्रिक गुर्वस्थित रहते हैं एक विशेश प्रकार की कॉर्टर्स घड़ी सेकेंड के लाख में इससे तक को भी सही सही नाप सकती है आईए जाने घड़ी की विकास यात्रा पांसो से तीनसो इसा पुर्व मिस्र में सूर्य घड़ी से समय पता करते थे फिर चारसो इसमी से पुर्व युनान में पत्ती की घड़ी से समय का पता लगाते थे और फिर रिस्ट वाज बनाई फिर फिर interventions में 1808 में ईसमी में कार्थिया ने पहली लेडिज घड़ी बनाई फिर 1902 में पहली omega wristwatch बने फिर Libya एटहर ने पहली alarm wristwatch बनाई फिर 1923 में John Hardwood ने पहली आटोमेटिक रिस्ट वाच बनाई फिर 1925 इस्वी में पैटेक फिलिपिनिक कैलेंडर युक्त रिस्ट वाच बनाई फिर 1927 इस्वी में रोलेक्स वैस्टर ने पहली जलरोधी घड़ी का निर्मान किया फिर 1930 में मैलाओं के लिए छोटे आकार की घड़ियां बनाई गई फि फिर 1903 लिप्स ने पहली बार बैटरी से चलने वाली घड़ी बनाई फिर 1957 में हैमिल्टस ने पहली इलेक्ट्रोनिक घड़ी बनाई इतना ही नहीं कुछ घड़ियां अपनी विशेशताओं के लिए भी मश्यूर है जैसे अमेरिका में बनी एक ऐसी घड़ी जो पांच बा पर अंकित कर देती है जोत्पुर में एक मदूर संगीत सुनाने वाली घड़ी रखी है अंत्रिक्ष में उपग्रह के स्थापना के समय परमारू घड़ियां ही काम आती है जिन पर तापमान गुर्त्वा कर्षन और वायू मंदल के दबाव को कोई प्रभाव नहीं पड़ कि किस समय से घड़ियां शुरू हुई कैसे मनुष्य ने समय को जाना और किस तरह धीरे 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 घड़ियों का विकास होता चला और अब हम क्या करेंगे कठिज शब्द कालांतर वायू मंदल सूर्योदे सूर्यास्त स्तर किस्टल अत्स्त कुरुत्वक्षन क्वार्ट सूर्च का डूबना सग गुरुत्व कक्षण अपनी और खीचने वाली प्रत्फी की शकति अविश्कारक यानी खोज करने वाला अंतृक शौनी आकाश दार्शन को जानने वाला और उपग्रह घ्रह के चारों और चक्कर लगाने वाला आकाशीय पिंडitt हैं। क्या करने कि अब हम करेंगे प्रश्चनुत्त तर प्राचीन काल में तो बच्चों एक-टू सूरे की इस पता चलता था और गाउने जो था पूर्गजअ बांग होती थी इसका मतलब दिन अभी छोटा है और जैसे जो चे परचाहिए हमारी छोटी होती जाती थी छोट तो गया इसका मतलब 12 बज गए है यानि कि दिन जो है अब आगे बढ़ता जा रहा है तो परचाहिए से हम इस तरह से समय कांदाजा लगाते थे दिशा सुचक यंद कि यह हमारे काम में लाया जाता है अब है शरीर का तापमा नापने के लिए किस यंद्र का प्रयोग किया जाता है इसका निर्मांड किस ने किया शरीर का नापने के लिए थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है तो शरीर का तापमा नापने के लिए थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है और इस यंत्र का जो अविश्कार था डैनियल गौनियल फॉरन हाइट ने किया था और अब चाहरे हैं सही विकल्ब पर सही का चिन लगाने प्राचीन काल में लोग समय का पता कैसे लगाते थे सूरे की गती से चंद्रमा को देखकर वायू के द्वारा या पैटेक फिलिपी जॉन हाइवुट एटर्णा या बलेस पासकल आज दुनिया की सबसे पहली सूरे घड़ी कहां बनाई गई भारत चीन मिस्र इंगलेंड मिस्र में थी दुनिया की पहली सूरे घड़ी पहली जलगड़ी कब बनाई गई थी बैबिलोन में फ्रांस पे ची ब्लेस पासकल नहीं हाइंगस नहीं एटर्णा नहीं जॉन हुट नहीं हाइंगस नहीं किस सन में आटोमेटिक रिस्ट वाज बनाई थी 1921 1924 1923 1932 आटोमेटिक रिस्ट वाज 1923 में बने अब हम कर रहे हैं रिक्तसानों की पूर्थी प्राचीन काल में लोग सूरे की गति को देखकर समय का पता लगाते थे दुनिया की सबसे पहली घड़ी जो थी वो बनी थी मिस्र में और सन 1650 के आसपास लोग घड़ी को जेब में रखकर कुपते थे और पहले चाबी पहले चाबी भरने वाली घड़ियां बनती थी और जोधपुर जोधपुर में एक संगीर सुनाने वाली घड़ी है तो फिर से देखिए प्राचीन काल में लोग सूरे की गतिवों देखकर समय का पता लगाते थे दुनिया की पहली घड़ी मिस्र में थी सन 1650 के आसपास लोग घड़ी को जेब में रखकर घूमा कर देते और पहले चाबी भरने वाली घड़ियां होती थी और जोधपुर में एक महित मदूर संगी सुनाने वाली घड़ी है और अब हम चल रहे हैं सही मिलान पहली घड़ रोम पहली घड़ी पहनी ब्लेस पॉसकल पत्ती की घड़ी युनान और लेडी घड़ी कार्टियर ठीक और अब हम चल रहे हैं प्रश्न उत्तर जलगड़ी का विश्कार कभों और एक किसने काम दे करती थी जलगड़ी का विश्कार सोल्वी शताब्दे में हुआ था बच और सभाश्र हीषता थास ह gratis स Ubay का अदाजन लगाटे रहे थे विश्कार हूं का क्या विश्कार कहांड़ी की चीक je सही सही नाप सकती है, ये कौर्टस घड़ी की विशेष्ट है, क्या विशेष्ट है, कि घड़ी की सेकंड के लाख में हिससे तक को भी सही सही नाप सकती है, परमारू घड़ियां कहा काम आती है, परमारू घड़ियां अंत्रिक्ष में उपग्रह की स्थापना के समय, जो होत सब्सक्राइब सब्सक्राइब नियृटर भी दिर्माद में घड़ी कि अलावं लोग समय जानने के लिए किसका प्रयोग करने लगे थे लिएurar समय देख लिए renewable गडव लॉबाएब समय से भी देख्ते हैं इसके अलावा. on स done colour not सो क geschमear है energy supplyu है इस भी कब बनाई electronic Changing meditation तो बच्चों इसके साथ हमारा घड़ी का विश्कार इवाला पार्ट यहीं समापत होता है और आशा करते हैं आपको भी इस पार्ट के माध्यम से घड़ीयों के बारे में बहुत कुछ नई-णई जानकारी मिली होगी इसके साथ हमारा पार्ट समापत होता है आभार